हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।
खरगोन नगरपालिका प्रशासन ने कोरोना आपदा में लगे स्वास्थ्य कर्मी और पुलिस कर्मियों के कोरोना पॉजिटिव होने की चिंता में फुल बॉडी सैनिटाइजर सिस्टम तैयार किया है। कोरोना संक्रमण के प्रभाव को रोकने के लिए सेंसर युक्त सिस्टम से लोगों की फुल बॉडी सैनिटाइज हो रही है।
खरगोन जिले को हॉट स्पॉट घोषित किया गया है। जिले में चौदह कोरोना पॉजिटिव मामले सामने आए हैं, जिनमें से दो की मौत हो चुकी है। प्रशासन लॉकडाउन का कड़ी से पालन कराने के साथ अब आपदा में लगे लोगों की सुरक्षा के लिए हर कदम उठा रहा है। नगर पालिका के सामने सड़क पर लगाए गए इस फुल बॉडी सैनिटाइजर सिस्टम ने ड्यूटी पर तैनात हर व्यक्ति अपने दो पहिया वाहन सहित निकल रहा है। वहीं कार चालक अपने चार पहिया वाहन से उतरकर इस सिस्टम से गुजर रहा है। नगर पालिका द्वारा सिस्टम साबिर खान और शाहिद ने तैयार किया है। नगर पालिका इस सिस्टम को कोरोना की लड़ाई में कारगर मान रही है। कोरोना के संक्रमण को रोकने के लिए नगर पालिका कलेक्ट्रेट कार्यालय, जिला अस्पताल, कोतवाली थाना और सी एम एच ओ कार्यालय के बाहर भी सैनिटाइजर सिस्टम लगाने की तैयारी कर रहा है। आमजनों का भी मानना है कि कोरोना के बढ़ते संक्रमण को रोकने के लिए नगर पालिका का यह कदम सराहनीय है। खरगोन से अजय तिवारी की रिपोर्ट।
सर, ये सैनिटाइजर मशीन नगर पालिका के बाहर लगाई, क्या उद्देश्य लेकर लगाई और क्या इसका उपयोग है?
देखिए, ऑटोमेटिक सैनिटाइजर मशीन है। ये नगर पालिका का स्टाफ अभी भी हमारा कार्यरत है। नगर पालिका के स्टाफ के साथ पुलिस वाले, अस्पताल वाले और जो भोजन वितरण के लिए जितने भी कर्मचारी यहाँ लगे हुए वो यहाँ से सैनिटाइज होके जाए और काम करे और वापस आने पे भी सैनिटाइज हो जाए। ये ये इसमें एक सेंसर लगा हुआ है, इसके अंदर जाने से अपने आप मोटर चालू हो जाती है, स्प्रे चालू हो जाता है और अपने आप सैनिटाइज हो जाता है।
मशीन किस तरह से ऑटोमेटिक काम करती है? क्या शुभ नाम है?
प्रकाश चित्ते, स्वास्थ्य अधिकारी, नगर पालिका खरगोन।
ये नगर पालिका ने एक सैनिटाइजर मशीन लगाई है, किस तरीके की मशीन है और क्या इसका उपयोग है?
इसका ऑटोमेटिक फुल ऑटोमेटिक मशीन बनाई है। जैसे हम भोजन की व्यवस्था में लगे हुए हैं तो हमारे द्वारा यहाँ पे जब जब भोजन की सामग्री उपलब्ध कराने के लिए निकलना रहता है तो हम सैनिटाइज होके जाते हैं। और हम चाहते हैं नगर पालिका ऐसा जो भी कार्य कर रही है वो करते रहे, क्योंकि शहर के अंदर जो विपरीत परिस्थितियाँ बनती है उस ये सैनिटाइज करना, ये करना, ये उससे आसानी होगी इस बीमारी से लड़ने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।